हूँ। नाम क्या बताया था आपने?
सुरेंद्र कुमार यादव।
सुरेंद्र कुमार यादव, राजबली यादव, है ना, मुलायम सिंह यादव। कलाकार सोचता कैसे है?
उसका टाइटल मैंने दिया था कलम बिकाऊ है।
कलम बिकाऊ।
कलम बिकाऊ है। ये इतनी अच्छी प्रतिमा बनी तो इनके दिल के अंदर एकदम भरा हुआ था, दर्द संवेदना थी।
एक दर्द थी, संवेदना थी।
और इस प्रतिमा को बनाने के लिए आपकी मैडम का बहुत बड़ा योगदान है।
अरे
आप तो छोटी सी मूर्ति बना रहे थे, अपना जो है अंदर जो था वो निकाल रहे थे।
हाँ हाँ हम्म
उन्होंने कहा कि अरे अब बड़ी मूर्ति बने, छोटी छोटी मूर्ति क्या, आपने बड़की मूर्ति बनाओ, उसमें लागत आ गई।
नेताजी को लगता है भाभी जी ज्यादा मानती हैं।
जानता नहीं ज़्यादा अरे उन्होंने तो खाना नहीं खाया, खाना बना नहीं बनाया एक दिन पूरा इन लोग निधन के दिन मतलब शोक रहा इनके घर पे।
अच्छा, उनके निधन के दिन।
अब मालिक का हुक्म हो गया और समझ लीजिए मालिकिन का मामला है तो तो करना ग्राम का हुक्म हो गया तो तो करना ही पड़ेगा।
क्या बात है, गृह मंत्री का हुक्म हो गया। उनके अगर वो ना कहती तो सोचिए आज आपको कौन जानता।
नहीं नहीं देखिए उन
कौन जानता कौन कौन
हाँ,
देखिए सर उनको ये दर्द हुई कि नेताजी तो चले गए।
सैलाब आज तक किसी नेता के बारे में हुआ नहीं, न मालूम कितने नेता मरे और चले गए, कहीं कुछ हुआ। नेताजी के
सारी राजनीतिक सीमाएं टूट गई, पक्ष विपक्ष हाँ, सारे लोग उपस्थित थे।
टूट गई, टूट गई। मेरा मुझे लगता है कि अब ऐसा होगा भी नहीं।
नमस्कार, badlega bharat देख रहे हैं आप। इस वक्त AZAMGARH जिले के लालगंज तहसील अंतर्गत एक रणमो गांव आता है, वहां पे हम लोग मौजूद हैं। और दाहिनी तरफ नेताजी की मूर्ति है। नेताजी यानी कि मुलायम सिंह यादव जी, जो अब दिवंगत हो चुके हैं, उनकी मूर्ति है। और उस मूर्ति को बनाने वाले कलाकार मौजूद हैं हमारे साथ, उनसे हम लोग बातचीत करेंगे। लेकिन उनके साथ साथ एक और व्यक्ति से मैं आपको मिलवाना चाहता हूं। ये दोनों लोग मिल करके बहुत सारी मूर्तियां अब तक बना चुके हैं। एक का घर AZAMGARH में है तो दूसरे का घर लखनऊ में है। तो AZAMGARH और लखनऊ का वही कनेक्शन है जो मुलायम सिंह यादव और AZAMGARH का, यानी कि सैफई और AZAMGARH का जो कनेक्शन था, जो कभी मुलायम सिंह यादव कहते थे कि अगर सैफई मेरा दिल है तो AZAMGARH उसकी धड़कन, तो AZAMGARH और लखनऊ का भी एक धड़कन और दिल वाला रिश्ता है। ये दोनों कलाकार मिलकर के एक से बढ़कर एक नायाब मूर्तियों को इन्होंने बनाया है। और मेरी बाईं तरफ आप देख रहे हैं कि दो आदमकद प्रतिमाएं हैं। एक के हाथ में डंडा और कंधे पर उन्होंने फावड़ा रख रखा है, जबकि दूसरे तस्वीर में धोती कुर्ता टाइट और कंधे पे सलीके से रखा गया गमछा, तरतीब के साथ रखा गया गमछा है। और इन दोनों मूर्तियों के पीछे की भी एक कहानी है, उसको भी हम इन मूर्तिकारों से पूछेंगे और जानेंगे। लेकिन सबसे पहले सवाल तो यही है कि इन दोनों के साथ के ऊपर बात कर लिया जाए कि कब से इन दोनों का साथ है और किस किस तरह की मूर्ति और कहाँ कहाँ पर कितने नायाब तरह की चीज़ें इन लोगों ने बनाई है, इस पर बातचीत कर लेते हैं।
जी, मेरा नाम सुरेंद्र यादव है, मैं लखनऊ में रहता हूँ।
हम्म हम्म
उन्नीस सौ इक्यानवे में मैं लखनऊ आर्ट कॉलेज गया।
हम्म
फिर चार साल बाद शायद आपसे मुलाकात, चार पाँच साल के बाद आपसे मुलाकात हुई, बाद में आप आए।
जी जी।
हम्म
और फिर मैं पढ़ पढ़ करके बाहर निकल गया, आप भी पढ़ते रहे और पढ़ते पढ़ते हम लोग साथ साथ काम करते रहे, साथ साथ काम करते रहे।
हम्म। पढ़ते पढ़ते सात साल में।
हम लोग जब पढ़ पढ़ रहे थे तभी से जो है ये सब काम करना शुरू कर दिया था और करते करते ढेर सारी प्रतिमाओं को निर्माण किया, बड़े बड़े महापुरुषों को मूर्तियाँ बनी और चौराहों पे लगी और हम लोग जो हैं हर एक चीज़ के जी।
हम्म। उस पर उस पर मैं आऊँगा। पहले आप उस कॉलेज में थे या आप ये गए थे?
जी, पहले मैं गया था, मैं पहले गया था।
पहले आप थे। तो आपने जब मतलब उस वक्त आप सीनियर थे इनके, यही ना?
जी, हाँ, मैं
ये तो परेशान नहीं करते थे, बकिया दूसरा कोई होता तो बल्कि शिकायत करते थे तो थोड़ा हमारे लिए बड़ी
हम्म। कलाकार का दिल बड़ा नरम होता है।
बहुत रक्षा करते थे। हाँ तो इनके शरण में हम भी चले, कुछ दिन की नहीं भैया हैं तो बचा ही लेंगे।
अच्छा। हाँ।
अभी इसी तरह से तो छः महीना किसी तरह से काटा गया।
हाँ। तो भैया बाबू का साथ हो गया।
भैया बाबू का साथ हो गया, आज तक साथ हम लोग छोड़े नहीं, ईश्वर करे कभी ज़िंदगी में छोड़ना नहीं चाहिए।
उन्नीस सौ इक्यानवे में ही साथ हो गया था?
हाँ, उन्नीस सौ इक्यानवे हम लोग हम लोग जो है वही पंचानवे में,
पंचानवे में।
अच्छा, चार साल के बाद आपने बताया था, तो पंचानवे में साथ हो गया।
पंचानवे चार साल बाद हम लोग मुलाकात हुई।
हाँ।
हाँ, हमारे एक गुरुजी थे, लालजीत अहिर जी थे, जो प्रोफेसर आपके भाई हैं।
हम्म। हम्म।
तो हम लोग काम करते थे उसी समय गांधी जी की एक प्रतिमा बन रही थी, तो आप वहाँ पधारे।
हम्म।
तो देखिए ये जो है कला जो है ये अंदर से उत्पन्न होती है, आत्मा से उत्पन्न होती है।
हम्म। हम्म।
यहाँ तक मैंने देखा है कि यूनिवर्सिटी में पढ़ते पढ़ते लोग पूरा सात साल बिता देते हैं, कुछ नहीं आता वो ऐसे घर चले जाकर बैठ जाते हैं जा कर के, या कोई दूसरा व्यवसाय कर लेते हैं। लेकिन इनके अंदर एक ऐसा जज्बा था, ऐसा जज्बा था कि जो कभी मिट्टी न छुआ हो, जो मूर्ति के बारे में न जानता हो, तत्काल हम लोगों के बराबर काम करने लगे। ये बड़ी बड़ी बात होती है। तो आपने बहुत काम किया, काम करते करते गांधी जी को पूरा काम ही कर डाला इन्होंने, सांचा लेकर मंट बनाना के लेकर मेटल कास्टिंग वगैरह वगैरह सब कर डाला।
अच्छा। हम्म। हम्म।
मेरा ये मानना है, जैसे अभी नहीं थोड़ी देर पहले आपने कहा सीनियर जूनियर, देखिए इसका मैं विरोध करता हूँ।
हम्म। हम्म।
हम जो है कभी जो हाँ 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 वो है,
नहीं नहीं, मैं उस कॉलेज लाइफ की बात कर रहा हूँ, क्योंकि जब हम भी पढ़ते थे तो हमारे यहाँ भी सीनियरिटी जूनियरिटी का एक मामला था, तो हम लोग हिचकते थे अपने बड़ों से बात करने में, बड़े भी अपने, है ना।
हाँ। हाँ, वो अच्छी बात है कि सीनियर की इज्जत की जाए, अच्छी बात है, लेकिन ऐसे सीनियर नहीं होना चाहिए कि अपने जूनियर को इतना प्रेरणा दे, इतना इत, इत, इतना कष्ट दे, इतना कष्ट दे कि बेचारा परेशान हो गए, कॉलेज भाग गए हैं लोग, काफ़ी लोग भाग गए हैं।
जी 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 जी, वही मैं कह रहा था। अच्छा, एक चीज़ मैं सर आपसे समझना चाहता हूँ, नाम क्या बताया था आपने?
हाँ। सुरेंद्र कुमार यादव।
सुरेंद्र कुमार यादव, राजबली यादव, है ना, मुलायम सिंह यादव, क्या बात है। आ, कलाकार सोचता कैसे है? जैसे हम सभी प्राणी हैं, इंसान हैं, दो आंखें परमात्मा ने दी है, नाक दिया है, मुंह दिया है, अच्छा खाने के लिए, सूंघने के लिए कि क्या ख़राब है क्या नहीं है ना, तो सारी चीज़ें परमात्मा ने सही तरीके से बनाया है।
जी जी। जी है जी। जी जी।
तो कलाकार समाज के आम धड़े से भिन्न कैसे हो जाता है, कैसे इतना क्रिएटिव होकर के वो सोचता है कि वो मूर्ति मतलब बेजान चीज़ों में भी जान डाल देता है?
जी जी जी। हाँ, असल में देखिए मैं एक, एक घटना बताता हूँ। यूनाई का कार्यक्रम था, तो वहाँ पर पत्रकार आए हुए थे, चित्रकार थे, कवि थे, वगैरह वगैरह थे।
हम्म।
तो उस कार्यक्रम में एक कैंप चल रहा था, तो मुझको भी स्थान दिया गया था।
हम्म।
एक टीला था कि आप ही अपनी कोई रचना करिए, तो उसमें मैंने रचना की थी, उसका टाइटल मैंने दिया था कलम बिकाऊ है।
हम्म।
कलम बिकाऊ।
कलम बिकाऊ है। तो उसमें से वो ऐसी रचना थी कि एक आकृति थी जो हाव भाव पत्रकार का था, बैग टांगे हुए है, उनके हाथ में बहुत बड़ा कलम है, जिसकी मैंने जिसका मैंने टाइटल दिया कलम बिकाऊ है। कुछ लोगों ने विरोध किया कि अरे ये कैसे हो सकता है, मेन गेट पे कलम बिकाऊ है।
हम्म।
तो पीछे फिर आवाज़ है, भाई जिसका बिकाऊ होगा दुख हो तो होगा ही, कष्ट सुख होगा ही,
हाँ, जिसने वैसा किया उस कष्ट उसी को होगा।
उसको उसको कष्ट होगा ही।
हाँ।
तो मेरा मानना है कि हम लोग हरदम सोचते रहते हैं, समाज के बारे में सोचते रहते हैं, प्रकृति के बारे में सोचते रहते हैं, रचनाओं के बारे में। अब जैसे ये इतनी अच्छी प्रतिमा बनी तो इनके दिल के अंदर एकदम भरा हुआ था, दर्द संवेदना थी, वो अंदर निकल कर आया है।
एक दर्द थी, संवेदना थी।
और इस प्रतिमा को बनाने के लिए आपकी मैडम का बहुत बड़ा योगदान है।
अरे लीजिए, हम दूसरी वीडियो नहीं बनाते तो पता भी नहीं चलता।
हाँ, बहुत बड़ा योगदान है,
तो क्या कहानी है, इनसे पूछे मैडम वाला, आप बताएंगे।
बहुत बड़ा। कहानी नहीं, देखिए आप तो छोटी सी मूर्ति बना रहे थे, अपना जो है अंदर जो था वो निकाल रहे थे।
हाँ हाँ हम्म
उन्होंने कहा कि अरे अब बड़ी मूर्ति बना, छोटी छोटी मूर्ति क्या, आपने बड़की मूर्ति बनाओ।
हाँ।
तो उन्होंने कहा नहीं, उसमें लागत आ गई,
नेताजी को लगता है भाभी जी ज्यादा मानती हैं।
जानता अंधे ज़्यादा अंधे। अरे उन्होंने तो खाना नहीं खाया, खाना बना नहीं बनाया एक दिन पूरा इन लोग निधन के दिन, मतलब शोक रहा इनके घर पे।
अच्छा, उनके निधन के दिन। अरे
और फिर उन्होंने स्वयं मिट्टी बनाना शुरू कर दिया कि लो मिट्टी, लो मिट्टी, लो मिट्टी।
वो सदस्य हैं, समाज
सदस्य हैं।
क्या बात।
हाँ भाई पूरी
समाजवादी सदस्य हैं वो।
अच्छा,
हाँ, मैं तो कहा मैं तो कलाकार हूँ, आप लोग भाई जैसे सबके हैं।
आप तो सबके हैं। हाँ
यहाँ ग्राम सभा के ये भी सदस्य हैं, वार्ड नंबर एक से भी सदस्य हैं।
हाँ। अच्छा, तो फिर मिट्टी उट्टी बना के देना शुरू कर
हाँ जी जी।
हाँ मिट्टी उट्टी बनाना देना शुरू कर दिया।
दिया हाथ।
फिर अब अब मालिक का हुक्म हो गया और समझ लीजिए मालिकिन का मामला है तो तो करना, ग्राम का हुक्म हो गया तो तुम करना ही पड़ेगा।
क्या बात है, गृह मंत्री का हुक्म हो गया।
करते करते देखिए ये ऐसा काम हुआ उनके माध्यम से, इनके माध्यम से, बच्चों के माध्यम से इतना काम हुआ कि आप लोग को छोड़ करके ढूंढ ढूंढ करके यहाँ आना पड़ा भाई।
हाँ। बताइए, उनकी प्रेरणा ऐसी थी मुलायम सिंह यादव से, इतना उनका जो प्रेम था, स्नेह था, और जो एक है ना संवेदना थी उनके प्रति, उन्होंने प्रेरित किया और आपने ये मूर्ति बनाई। और उनके अगर वो ना कहती तो सोचिए आज आपको कौन जानता।
नहीं नहीं, देखिए उन
कौन जानता, कौन कौन जानता।
हाँ
देखिए सर, उनको ये दर्द हुई कि नेताजी तो चले गए, अखिलेश साहब अकेले हो गए, अब कौन उनका जैसे ना कहते गार्जियन नहीं है तो कैसे उसका साथ देगा कोई।
हाँ हाँ।
उस दिन वो इस तरह से उनकी आवाज़ नहीं करी।
ऐसा तो कई घरों में हुआ, प्रदेश के, देश के कई हिस्सों में ऐसा हुआ
जी जी।
जी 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 जी।
है ना। लोगों को बहुत ज्यादा दुख था इस बात का।
बहुत दुख था, बहुत दुख था, लोग बहुत परेशान थे। अब देखिए कितना बड़ा जन सैलाब आज तक किसी नेता के बारे में हुआ नहीं, न मालूम कितने नेता मरे और चले गए, कहीं कुछ हुआ।
तो इस
नेताजी के
सारी राजनीतिक सीमाएं टूट गई, पक्ष विपक्ष, हाँ, सारे लोग उपस्थित थे।
टूट गई, टूट गई। मेरा मुझे लगता है कि अब ऐसा होगा भी नहीं, तो ऐसा नहीं होगा जैसे जो जिस तरह के नेता के जी के बारे में इतने लोग लोग कहते हैं नहीं आएगा, नहीं आएगा।
लोग कहते हैं कि अब ऐसा धरती पुत्र नहीं आए।
देखिए कारण कि वो धरती से जुड़े थे, ज़मीन से जुड़े हुए नेता थे, किसान के बेटा थे। आज जिस तरह के उन्होंने महसूस किया, उन्होंने करके दिखाया और आज लोगों के दिलो दिमाग में एकदम राज कर रहे हैं और सदियों सदियों याद किए जाएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
बस हम लोग यही चाहते हैं कि हम लोग रचनाएं बनाते रहें, ढेर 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 सारे लोगों के सामने उनकी तस्वीरें उपलब्ध रहें, मूर्तियाँ उपलब्ध रहें, ताकि लोग उनकी यादगार जो है बरकरार रहे।
हम्म। क्या बात है। एक चीज़ और जानना चाहूँगा, समझना चाहूँगा कि नेताजी की ये जो मूर्ति बनाई है रामधारी जी ने, उस रा, राजबली जी ने, तो राजबली जी ने जो ये बनाई है मूर्ति नेताजी की, इसके अलावा आज तो प्रसिद्ध हो गए, तमाम वायरल हो गया, इसके अलावा आप दोनों ने मिलकर के ऐसा क्या बनाया था जिसके लिए कभी चर्चा हुई हो, लोग उसकी जमकर तारीफ कर रहे हों, या जैसे आपने बताया कि कलम बिकाऊ है, बनाया तो विरोध हो गया, ऐसा कुछ घटनाक्रम अगर याद है तो बताइए।
राजबली। जी जी जी। विरोध हो गया। जी, एक एक कार्यक्रम हो रहा था, हम लोग नाटक भी करते हैं।
अच्छा, क्या बात है, यानी अभिनेता है रंगमंच वाले।
मैं नाटक से जुड़ा हुआ इंसान हूँ, नाटक के बारे में नाटक रंगमंच वाले भी हूँ और ख़ासकर मैं मैं मेरी विधा जो है पपेट है, पपेट पे काम करता हूँ।
हाँ, क्या बात। अच्छा।
अभी हमने जब ये चुनाव इलेक्शन था तो ढेर सारे नाटक किए हैं, उसमें जो है वीडियो डाले गए हुए हैं।
हम्म।
कल्प नाम की एक संस्था है जिसके नाम से डाले गए हुए हैं, तो पूरा पपेट के ऊपर वो नाटक हुआ है, मूर्तियाँ बनी हुई हैं।
हम्म। हम्म।
हम तो जो करते थे कि लोगों बुला करके चौराहे पर खड़े हो गए, नुक्कड़ मूर्तियों को बनाना और फिर उन उस दर्द को, उस अपने संदेश को मूर्तियों में डाल करके अधिक से लोगों के बीच पेश करना। काफ़ी लोग जुड़ते थे, प्रभावित होते थे, देखते थे, कहते वह तो अलग किस्म का काम है। और आप भी उसके साथ साथ हम लोग लगे लगे रहते थे, जुनून सवार था, जुनून सवार था। उस समय जब पढ़ते थे समाजवाद समाजवाद, मुलायम सिंह मुलायम सिंह मुलायम सिंह। देखिए लोग सोचते हैं कि ये यादव हैं इसलिए, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि हमारी जात का मैं विरोधी हूँ, मैं कोई किसी जात, मैं काम से प्रभावित था, आपके विचार से प्रभावित था, तभी रचनाएं निकलती थी, आज भी जारी हुई हैं।
ना ना, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल। वो सबका सम्मान करते थे, इसीलिए वो धरती पुत्र थे, सबका सम्मान करते थे, धरती पुत्र थे। हमने अक्सर अपनी ज़िंदगी में कहावत सुनी है कि एक सफल व्यक्ति के पीछे एक महिला का हाथ होता है। <laughs> ये कहावत मैंने सुनी थी, लेकिन आज उसको जीवंत होते हुए मैंने देख लिया कि एक मूर्तिकार को जब दुख हुआ, गहरा दुख हुआ, तो संवेदनाएं कुछ इस तरह से थी। उन्होंने एक स्टैचू बनाना शुरू किया, एक मूर्ति बनानी शुरू की, लेकिन उनकी पत्नी ने कहा कि आधी मूर्ति बना के क्या होगा, नेताजी तो अब नहीं रहे। दुख में उन्होंने खाना पीना छोड़ दिया, उस दिन खाना नहीं बनाया, घर पे उपवास रखा गया। इस तरह से लोग चाहते थे नेताजी को, इस तरह से लोग चाहते हैं नेताजी को। तो मुलायम सिंह हो पाना, मुलायम सिंह यादव हो पाना हर किसी के बूते की बात नहीं। राजनेता तो बहुत हैं।
तो जब हमने सुरेंद्र जी से बात किया तो उन्होंने बताया कि देखिए किस तरह से इस मूर्ति के बनने की, जो नेताजी की मूर्ति है उसके बनने की असली कहानी तो अब जाके सामने आई है कि इनकी पत्नी ने इनको प्रेरित किया और कहा कि आधी मूर्ति नहीं, नेताजी की पूरी मूर्ति बनेगी। हालांकि ये मूर्ति वाला जो शौक़ है, आ, इसको बनाने में या इसको लगाने में बड़ा ही महंगा पड़ता है, कम से कम लाख रुपए का खर्च आता है, जो इनकी अपनी कॉस्टिंग होती है मैं उसकी बात कर रहा हूँ। और उसके बाद कुछ आ, उस पर मार्जिन रख करके ये लोग मूर्ति को बेचते हैं। तो ये एक लाख से शुरू होकर के दस दस बीस बीस तीस तीस लाख जैसे आ, मेटल की जिस तरह से आ, ढलाई होती है कांसे वगैरह में तो उसका दाम बढ़ जाता है। तो जब पत्नी ने कहा कि नेताजी की आधी मूर्ति कतई नहीं चलेगी, आपको पूरा बनाना पड़ेगा, तो इन्होंने जी तोड़ मेहनत करके नेताजी की मूर्ति बनाई और ऐसी मूर्ति बनाई कि आज पूरे देश और दुनिया में वो मूर्ति, वो कलाकार वायरल हो गए हैं और हर कोई आ रहा है इसे देखने के लिए, नेताजी को देखने के लिए। आप यकीन मानिए कि मूर्ति ऐसी है कि लगता है कि नेताजी अभी बोल पड़ेंगे, लगता है कि नेताजी हाथ उठा करके उंगली के इशारे से कार्यकर्ताओं को कहेंगे कि तुम डरो मत, तुम झुको मत, समाजवाद का सूरज अभी अस्त नहीं हुआ है, हमें और चलना है, हमें और चलना है। क्योंकि समाजवाद का सच्चा जो नायक था, भले हमारे आपके बीच में नहीं है, उन्होंने इस तरह की मूर्ति, मैं चाहूँगा एक बार आप मूर्ति को दिखा दें, इस तरह की मूर्ति बनाई है कि लगता है कि मूर्ति अभी बोल पड़ेगी और किसी अपने को नेताजी पुकार करके कहेंगे कि तुमको मैंने ये काम बोला था, हुआ कि नहीं। उनके हाथ में आप देखेंगे कि कागज़ वगैरह है, लपेट करके उन्होंने रखा है। हालांकि पहली वीडियो में हमने दिखाया, लेकिन पहले वीडियो के दौरान मुझे एक शख्स मिले, सुरेंद्र यादव जी, जो उन्नीस सौ इक्यानवे में जाते हैं कॉलेज में और चार साल के बाद आपसे दोस्ती होती है, मुलाकात होती है। तब से इन लोगों ने बड़े बड़े काम किए, लेकिन जो काम इनकी पत्नी ने किया वो अद्वितीय है। अब ये मूर्ति वायरल है, कलाकार वायरल हैं और वायरल है इनकी दोस्ती। तो हमने सोचा क्यों ना इनकी दोस्ती को भी आप सबके बीच में लाया जाए। तो हमने एक छोटी सी कोशिश की, आपको कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आया हो, मज़ा आया हो, और एक औरत की प्रेरणा से अगर कोई व्यक्ति इस तरह से करता है तो निसंदेह हम सभी को प्रेरणा लेकर अपने जीवन में कुछ ना कुछ बेहतर करना चाहिए, आगे बढ़ना चाहिए। तो अगर अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें दोस्तों के साथ, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो लाइक और फॉलो कर दें, शेयर कर दें। अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो इसे जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर दें, दोस्तों के साथ शेयर करें जम करके, और सब्सक्राइब का बटन, घंटी वाला बटन ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।